अभी मैं आप लोगों को कुछ ऐसी फ़ोटोज़ दिखाने वाला हूँ जो मैंने एक डिजिटल कैमरा से शूट करा है एकदम अंधेरे में, और मेरा जो लाइट सोर्स था वो सिर्फ ये फ़ोन का डिस्प्ले था। अब ये मैंने कैसे अचीव करी, पहले आप फ़ोटोज़ देखो। अब मुझे नहीं पता आप लोगों को ये फ़ोटोज़ कैसी लगी। जिस प्रोसीजर से मैं जो आगे बताऊंगा, जो मैंने कैप्चर करा है, मैं पर्सनली बहुत एक्साइटेड था और जब रिजल्ट देखा बहुत इंप्रेसिव रिजल्ट था। और ये जो लाइट सोर्स है ये बेसिकली एक ऐप है जहाँ पे आप कलर्स चेंज कर सकते हो। इसको यूज़ करके मैंने पूरा light painting अचीव करा है। अब ये कैसे हुआ, क्या कैमरा सेटिंग्स हैं और बिहाइंड the scenes, वो मैं आपको दिखाता हूँ। उससे पहले let's roll the intro. अब इन फोटोज़ में जो आपने अभी देखी थी ये दो प्रॉप्स हैं, एक माउस है मेरा, एक मेरा कैमरा है EOS RP। अब अगर आपको product photography करनी है और बाय चांस आपके पास कुछ लाइट सोर्स नहीं है, कुछ एक्सटर्नल लाइट नहीं है, तो उस सिचुएशन में आप कैसे product photography करते हो, वही मेरा ऑब्जेक्टिव था। और जब प्रॉब्लम होती है तो ऑब्वियसली कुछ ना कुछ सोल्यूशन होता है या जुगाड़। इस केस में जुगाड़ है ये एप्लीकेशन। यहाँ से मैं इसको ऑन एंड ऑफ कर सकता हूँ। अब ये ऑन है और मेरे पास ऑप्शन है, मैं इस पूरे स्पेक्ट्रम से कोई भी कलर चूज कर सकता हूँ। फॉर एग्जांपल मुझे रेड कलर चाहिए, मैं रेड कलर से light painting कर सकता हूँ। ब्लू कलर चाहिए, ब्लू कर सकता हूँ। जो भी कलर चाहिए मैं यहाँ से चेंज कर सकता हूँ। एंड जो आपने अभी रिजल्ट देखा, ऑब्वियसली वो रेड, ग्रीन, वाइट इन सब का मिक्स था। तो ये आपकी क्रिएटिविटी के ऊपर है, आप क्या लाइटिंग इफेक्ट लाना चाह रहे हो। अगर आपको दो लाइट का इफेक्ट चाहिए, रेड और ब्लू, तो मे बी 5 सेकेंड तक आप रेड यूज़ करोगे, 5 सेकेंड बाद आप ब्लू यूज़ कर सकते हो। वाइट का भी मिक्सचर यूज़ कर सकते हो, जो मैंने कुछ इमेजेस में यूज़ करा था। अब कैसे करते हैं उस फाइनल चीज़ पे आते हैं, बट उससे पहले थोड़ी सेटिंग्स की बात कर लेते हैं जो मैंने अपने कैमरा में डाली थी। सबसे पहली चीज़, आपको मैनुअल मोड में स्विच करना है। विदाउट मैनुअल मोड आप इस तरह की फ़ोटोज़ नहीं ले सकते, because हम पूरे अंधेरे में शूट करेंगे और उस टाइम में ऑटो मोड यूज़ करना सही नहीं है। सेकेंड चीज़, आपका जो फोकस है वो आपको मैनुअली करना पड़ेगा। अब आप कैसे फोकस करोगे, पहले सारी लाइट्स ऑन कर लो, सब्जेक्ट को रख लो, जहाँ कैमरा है वो डिस्टेंस सेट कर लो, जहाँ आपको फोकस चाहिए सब्जेक्ट पे वो आप फोकस करके अपने लेंस को मैनुअल फोकस पे डाल लो। एंड अगर आपके पास मिररलेस है आप फोकस पीकिंग देख पाओगे। ये आपका फोकस सेट हो गया। नेक्स्ट चीज़ आती है कैमरा सेटिंग, जहाँ हम एक्सपोजर डालते हैं। अब सबसे पहली चीज़ आप ISO डालोगे, जो है सबसे मिनिमम 100, 64, 200 जो भी है, 100 हर कैमरा में होता है। अगर आप फ़ोन से शूट कर रहे हो तो भी आप ट्राई कर सकते हो मिनिमम ISO। Second चीज़ आती है आपकी शटर स्पीड। शटर स्पीड यहाँ पे मेन चीज़ है, because आपको प्लान करना पड़ेगा। अब मैंने अगर 3 लाइट्स यूज़ करी, वाइट, रेड एंड ब्लू, तो मुझे 3-3 सेकेंड डिवाइड करने पड़े, 2.5 या 3 सेकेंड। तो इस हिसाब से आपको प्लान करना पड़ेगा। तो अगर मैंने ISO 100 डाला, शटर स्पीड 10 सेकेंड्स डाल दिया। अब एपर्चर मैं इन दोनों के बेसिस पे डालूंगा, जहां मुझे पहले मैं f5.6 से शुरू करूंगा, light painting करूंगा, अगर ब्राइट लगेगा मैं F number बढ़ा दूंगा, डार्क लगेगा F number कम कर दूंगा। तो ये हो गई हमारी एक्सपोजर सेटिंग्स। एक इंपॉर्टेंट टिप जो आपको इस तरह की फोटोज़ में यूज़ करना पड़ेगा, या तो आप ट्राइपॉड यूज़ करो, बट मैंने इस हिसाब से दिखाया बिहाइंड the scene जहां आप ट्राइपॉड नहीं यूज़ कर रहे। मेरी टेबल पे कैमरा रखा है तो मैंने 2 सेकंड का टाइमर यूज़ करा है, which is a must अगर आप ट्राइपॉड यूज़ नहीं कर रहे हैं। तो अब मैं आपको बिहाइंड the scene दिखाता हूँ। यहाँ पे जहाँ मैंने अपना कैमरा सेट कर दिया जिससे मैं शूट कर रहा हूँ, सेटिंग सारी डल गई है, मैनुअल फोकस पे है, और वहाँ पे दूसरे एंड पे मेरा सब्जेक्ट है जिसके ऊपर मैं light painting कर रहा हूँ। अब वो आपके ऊपर डिपेंड है, आपको कलर चेंज करना है तो आपको क्विकली टैप करके कलर चेंज करके light painting करना होगा। डिफरेंट कॉम्बिनेशंस कर सकते हो, वो आपके ऊपर है। यहाँ पे मैंने कभी वाइट करा, कभी रेड, कभी ब्लू, it depends आपको फाइनल आउटपुट क्या चाहिए। तो ये था कुछ डिफरेंट light painting. आप काफ़ी लोग कमेंट कर रहे थे light painting के ऊपर वीडियो, और घर पे बहुत मिनिमल यूज़ के साथ एक स्मार्टफोन में एक ऐप जो आपको डालनी है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ऐप का, वहाँ से आप यूज़ कर सकते हो। ऐसी बहुत सी ऐप्स हैं। तो जस्ट एक स्मार्टफोन का डिस्प्ले यूज़ करके और एक प्रॉप को रख के आप शूट कर सकते हो एकदम अंधेरे में। एक चीज़ ध्यान रखना, सारी लाइट्स ऑफ होनी चाहिए, सिर्फ मोबाइल जो ऐप है उसका ही डिस्प्ले ऑन रहेगा। तो अगर ये वीडियो यूज़फुल लगी, जितना हो सके उतना शेयर करना अपने मोबाइल फोटोग्राफर्स के साथ, एंड कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना कैसा लगा। और इंस्टाग्राम पे अगर आप अपनी फ़ोटोज़ डालते हो, ये हैंडल या हैशटैग यूज़ कर लेना। I would love to see your work. हम मिलते हैं आगे इसी तरह इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में। तब तक take care and keep clicking. Stay home, stay safe.